जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए। सारी सारी रात जगाता है यही, अखियों से नींद चुराता है। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। पीछे पीछे आंदा मेरी चल भी ना आई, पीछे पीछे आंदा मेरी चल भी ना आई, छेड़े वाले वे किदा आए वे मेरा लौंग।
हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। My name is Sitara Yaseen and welcome back to another video. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। तो आज हम करने लगे हैं gray dress के साथ मेकअप। तो उसके लिए सबसे पहले हमने करना है अपने फेस को अच्छी तरह से नीट कर लेना है। यहाँ पे वाइप्स लेकर मैं अपने फेस को पहले क्लीन कर रही हूँ ताकि कोई भी मेकअप या फिर कुछ भी फेस पे लगा हो तो अच्छी तरह से वो क्लीन हो जाए। उसके बाद हमने अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करना है। कोई भी अपना मॉइस्चराइज़र आप ले सकते हो, जो भी डेली बेस पे आप यूज़ करते हो, उसे अच्छी तरह से हमने मसाज करके पूरी अपनी स्किन में अब्जॉर्व कर लेना है। और उसके बाद हम बनाएंगे अपनी आईब्रोज़। आईब्रोज़ मैं ऑफ कैमरा बना लूँगी क्योंकि बहुत सारी वीडियोस में मैं आपको बनाना बता चुकी हूँ। और उसके लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया एले गर्ल का जेल आईलाइनर और एक एंगल ब्रश यूज़ किया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। और आईब्रोज़ यहाँ पे मैं फिल कर चुकी हूँ। अब यहाँ पे मैं इसको शेप दूंगी क्रेलोन की टीवी पेंट स्टिक से, जिसका शेड मैं यूज़ कर रही हूँ एफ फोर्टी फाइव। और इसके लिए यहाँ पे मैं एक फ्लैट ब्रश यूज़ करूँगी। और इस तरह से आईब्रोज़ को फिल करने के बाद हमने अपनी आईब्रोज़ को शेप देनी होती है। और बहुत सारी वीडियोस में मैं बता चुकी हूँ, दिखा चुकी हूँ, समझा चुकी हूँ। I hope कि आप काफ़ी टाइम से मुझे देखते आ रहे हो तो सबने मुझे देखा हुआ होगा और मेरी वीडियोस भी देखी होंगी, तो सबको पता होगा कि मैं किस तरह से फिल करती हूँ और किस तरह से हमने इसको शेप देना होता है। तो अब यहाँ पर मैं दूसरी आईब्रोज़ को शेप दे देती हूँ। शेप देने से हमारा आई मेकअप बहुत खूबसूरत लगता है। तो उसके बाद हम अपना आई मेकअप स्टार्ट करेंगे। अब आई बेस भी मैं इसी क्रेलोन की टीवी पेंट स्टिक से बना लूँगी। आप चाहो तो इसके लिए कंसीलर भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद हमने एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर लेना है और अच्छी तरह से स्टिक को ब्लेंड कर देना है। स्टिक हमारी अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी कलर प्रोफेशनल की ड्रीम आई शेडो पैलेट और इसमें से जो मेरी ड्रेस से मैच हो रहा है ये वाला शेड है, मेटालिक शेड है, इसमें गोल्ड भी आ रहा है और ग्रे भी आ रहा है, तो ये मेरी ड्रेस से बिल्कुल मैचिंग है। तो इस तरह से आपकी जो भी आई शेडो पैलेट आप यूज़ करते हो तो उसमें ये शेड लाजिम होगा, ग्रे, गोल्ड, जो भी आपकी ड्रेस से मैच हो रहा हो आप उस तरह से लेके इस तरह से फिंगर से अप्लाई करना है। मेटालिक शेड है तो डायरेक्टली फिंगर पर लेना है और ऐसे ही आपने अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि इसकी पिगमेंटेशन बहुत अच्छी आएगी और ये साथ साथ ब्लेंड भी होता जाएगा और लगाने में आसानी होगी ब्रश से। इससे लगाओगे तो इतनी अच्छी ब्लेंडिंग नहीं आएगी और पिगमेंटेशन भी नहीं आएगी। उसके बाद मैंने लेना है क्रिस्टीन की कंटूरिंग पैलेट, उसमें से जो लाइट वाला शेड है वो हम इनर कॉर्नर से, सॉरी आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करना है और ऊपर डेप्थ देनी है इसको लाइटर शेड से। लाइटली सा इसको ब्रश को हमने चलाना है, ज़्यादा हमने इसको डीप नहीं लगाना। इस वाले शेड को बिल्कुल लाइट लाइट सा जो हमारा ऊपर ट्रांजिशन वाला एरिया होता है उस पर हमने इसको लगाना होता है। तो लाइट लाइट सा इसको हम ब्लेंड करेंगे और इस बात से बिल्कुल नहीं डरना कि जो हमने मेटालिक शेड लगाया वो हमारा झड़ता जा रहा है, तो थोड़ा हम कम लगाएं। आपको अच्छी तरह से ऊपर जो मैट शेड है उनको ब्लेंड करना है, मेटालिक शेड बाद में भी लग सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं लूँगी डार्क शेड जो साथ वाला था उसके सेम पैलेट में से, और इसको मैं आउटर कॉर्नर से स्टार्ट करूँगी और इसको क्रीज़ वाला जो हमारा पार्ट होता है वहाँ पे थोड़ा डेप्थ देने के लिए डार्क शेड यूज़ किया जाता है, तो मैं ये वाला डार्क ब्राउन शेड यूज़ कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद यहाँ पर स्मॉल साइज़ के ब्रश से मैंने लिया है, थोड़ा सा ब्लैक शेड लिया है, ज़्यादा नहीं लिया, थोड़ा सा मैंने ब्लैक लिया और इसको आ, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता से ऊपर मैंने बिल्ड किया, बिल्कुल लाइट लाइट सा मैं ऊपर लेकर गई हूँ। ब्रश को भी बहुत लाइट सा मैंने चलाया है और इसको सिर्फ और सिर्फ हमने आउटर कॉर्नर में ही ब्लेंड करना है, इसको क्रीज़ वाले पार्ट में ऊपर तक लेकर नहीं जाना, सिर्फ आउटर कॉर्नर में ही इसको ब्लेंड करना है। अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद फिर हमने लेना है एक फ्लैट ब्रश और अगेन इस ब्रश को हमने पहले वेट करना होता है। वेट करने के बाद हमने मेटालिक शेड अपना लेना है, क्योंकि जो हम शेड ब्लेंड करते हैं तो मेटालिक शेड साथ साथ झड़ते रहते हैं। तो एक दफ़ा लास्ट टचअप देने के लिए आप इस तरह से वेट ब्रश पे अपना मेटालिक शेड लो और जहाँ जहाँ तक आपको अप्लाई करना है अपने डी वाले पार्ट पर, हाफ डी हमने इसका बनाना है, कट क्रीज बनाना है इसका। और इस तरह से पिगमेंटेशन भी बहुत आती है और आपने जो ऊपर मैट शेड ब्लेंड किए वो भी आपके ख़राब नहीं होंगे, एक लाइन बन जाती है, एक लाइन ड्रॉ हो जाती है और बहुत इजी रहता है। इसके बाद हमने लेना है ये डार्क ब्राउन शेड और जो हमने मेटालिक शेड अप्लाई किया है उसके जो आउटर कॉर्नर है एंड में उनको लाइट लाइट सा बिल्कुल ब्लेंड करना है ताकि जो मेटालिक शेड वेट हमने लगाया उसकी अलग से कोई लाइंस ना दिखे, वो ब्लेंडेड दिखे इस तरह से लाइट लाइट। अब मैं दूसरी आइज़ ऑफ कैमरा बना लूँगी ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो यहाँ पे मैं बना के वापस आ गई हूँ। अब आ रही है हमारे फेस की, और फेस को हमने पहले यहाँ पर जो मेरा अंडर आई वाला पार्ट है इसको अपने नीट कर लेना है। ब्लेंडिंग के दौरान हमारे काफ़ी शेड झड़ते हैं और अंडर आइज़ को लाजिम पहले नीट कर लिया करें, इससे हमारी बेस ख़राब हो जाएगी। तो उसके बाद मैं यहाँ पे मोआ का ले रही हूँ प्राइमर। आप जो भी प्राइमर यूज़ करते हो आप वो यूज़ कर सकते हो, और अगर प्राइमर नहीं है तो एलोवेरा लाजिम ले लिया करें। आ, मेकअप करने से पहले प्राइमर ज़रूर प्राइम किया करें अपनी स्किन को, उसके बाद ही आप फाउंडेशन अप्लाई किया करो। फाउंडेशन मैं यहाँ पे लूँगी हुदा ब्यूटी की, और इसका शेड फिर नहीं दिखा, और शेड मैं दिखाती हूँ और पता नहीं क्यों ब्लर आता है, और इसकी ब्राइटनेस आज इतना ज़्यादा थी कि मेरा मेकअप ही नहीं दिख रहा। तो मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चला कि मोबाइल की ब्राइटनेस इतना ज़्यादा हुई हुई है कि मेरा मेकअप ही, eye makeup ही नहीं दिख रहा। तो ये क्या है कि हुदा ब्यूटी की जो बेस है ये थोड़ा ड्राई हो जाती है, तो इस वजह से ब्लेंडिंग के टाइम पर तो इसमें मैं सीरम का एक ड्रॉप ऐड करती हूँ। आप जो भी सीरम अपना यूज़ करते हो अपनी स्किन के लिए उसका एक ड्रॉप ऐड कर दिया करें। जो भी आपको फाउंडेशन थोड़ी ड्राई लग रही हो और आपकी स्किन ड्राई हो तो उस हिसाब से एक ड्रॉप ले लिया करें। और इसको जब मिक्स करके आप ब्लेंड करोगे तो बहुत ही इजीली ब्लेंड होगी और पैची पैची कहीं से भी नहीं लगेगी, कहीं पे भी आपके क्रीज़ नहीं आएंगे और बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंडेड लुक आता है। तो इसको अच्छी तरह से हमने ब्लेंड कर लेना है पूरे फेस पर एक वेट ब्यूटी ब्लेंडर से। ब्यूटी ब्लेंडर को लाजिम वेट किया करें तभी अच्छी तरह से ये ब्लेंडेड आएगा। तो यहाँ पे मैंने स्पीड बढ़ा दी थी क्योंकि मुझे ब्लेंडिंग में अच्छा खासा टाइम लगता है, जब तक ब्लेंडिंग अच्छी ना हो तो मेकअप भी अच्छा नहीं लगता और बेस मुझे ब्लेंडेड बहुत अच्छी लगती है। थोड़ा सा टाइम दे दिया करें आप अपनी बेस को। आ, जितना ब्लेंडेड आपकी बेस होगी उतना स्मूथ आपकी जो स्किन, आपका जो मेकअप है उतना स्मूथ आएगा। अच्छा, उसके बाद हमने लेना है आ, फेस पाउडर। मैं यहाँ पे ले रही हूँ लूज़ पाउडर ले रही हूँ यहाँ पर मैं हुदा ब्यूटी का। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, कॉम्पैक्ट पाउडर ले सकते हो, जो भी आप यूज़ करते हो आप वही ले सकते हो। तो इस तरह से टैप टैप करके पूरी स्किन पे, पूरे फेस पर हमने इसको कर देना है अप्लाई। और नेक को भी नहीं भूलना, यहाँ पर ब्रश से अप्लाई कर दूँगी और जो हमारे एयर हैं बाकी फेस पे अच्छी तरह से इसको स्प्रेड कर देंगे। उसके बाद फेस कंटूरिंग की बारी है, उसके लिए सेम क्रिस्टीन की कंटूरिंग पैलेट यूज़ कर रही हूँ जो कि मैं हमेशा करती हूँ। और इस तरह से ऊपर से लेकर लाइन आनी है नीचे की तरफ, क्योंकि मेरा फेस है राउंड और चीक्स भी बहुत बड़े हैं। दूसरी बात डबल चिन भी है। इस तरह से एक सेपरेट वीडियो भी वैसे मैंने बनाई है, इस पर आप देख सकते हो। तो डबल चिन को भी इस तरह से, जो लाइन को भी इस तरह से हमने कवर करना है। अब आप मेरी दोनों साइड चेक करिएगा कि कितनी मेरी डबल चिन और मेरे चीक्स मोटे लगते हैं।
यहाँ पर देखें कितना फ़र्क लग रहा है, एक साइड थिन और एक साइड थिक। <laughs> तो अब दूसरी साइड को भी सेम वही तरीका है, उसी तरह से हमने कंटोर करना है। जल्दी जल्दी से दूसरी साइड को भी कंटोर कर देते हैं और साथ साथ आप इसको ब्लेंड भी करते जाएं ताकि आपका शेड जो है एक ही जगह पर रुका ना रहे। और जो लाइन हो गया, डबल चिन हो गई, डबल चिन तो मेरी जा ही नहीं रही <laughs> और मेकअप नहीं इसी से ही छुपती है। जो भी आपके पास डार्क शेड हो, अगर आपके पास ये वाली पैलेट नहीं है, डार्क ब्राउन शेड अगर आपकी आई शेडो पैलेट में है, उससे भी आप अपनी फेस की कंटोरिंग कर सकते हो। तो अपने फोरहेड की भी करनी है, फोरहेड अगर चौड़ा है तो। और इस तरह से ब्रश को प्रेस करके आप इससे अपनी नोज़ की कंटोरिंग भी कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि एक सेपरेट ब्रश हो आपके पास नोज़ की कंटोरिंग का। तो मुझे जब नहीं मिल रहा होता अपना ब्रश तो मैं जल्दी में इसी से कर लेती हूँ। और फ्रंट से जो हमारे नोज़ल्स होते हैं इनको भी लाजिम कंटोर किया करें अगर मेरी तरह बड़े हैं तो। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ एसेंस का ब्राउन्ज़र। आप चाहो तो इसे यूज़ कर सकते हो, ना चाहो तो नहीं भी कर सकते। जब मुझे मेरी बेस बहुत ज़्यादा वाइट, ऐसे वाइट वाइट लग रही हो तो मैं लाजिम इसको यूज़ करती हूँ। इससे क्या होता है कि बिल्कुल सेटल्ड सी मेरी बेस हो जाती है और जो कंटूरिंग करती हूँ वो भी साथ साथ ब्लेंडेड लगती है। इसके बाद यहाँ पर आर्ट स्किन का मैं यूज़ करूँगी ब्लश ऑन, थोड़ा सा चीक्स पे, थोड़ा सा नोज़ पे। आप चाहो तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने लाइट पिंक और जो डार्क पिंक था दोनों को मिक्स करके लिया है। थोड़ा सा नोज़ पे, थोड़ा सा चीक्स पे, थोड़ा थोड़ा करते बहुत हो जाता है हमारा। तो साथ साथ ब्लेंड भी करते जाना है। तो इस तरह से यहाँ पर मेरी आयत भी उठ कर आ गई और ये सो रही थी तो मुझे, मैंने सोचा कि मैं जल्दी जल्दी कर लूँ। ये भी आ गई हाई करने, <laughs> हाई कर दिया इसने। जब ये सोती है मैं तभी मेकअप कर लेती हूँ और जब ये आ जाए तो लाइटिंग ये सब कुछ देखती है तो उसके बाद मुझे बिल्कुल भी काम नहीं करने देती। तो अब बारी है हाइलाइटर की। हाइलाइटर यहाँ पर मैं क्रिस्टीन का यूज़ कर रही हूँ और जिसका शेड है 827 इसका शेड है और मैं मेंशन भी कर दूँगी। और ये लाइट बेबी पिंक सा शेड है, बहुत प्यारा है और इनकी पिगमेंटेशन मुझे समझ नहीं आती इतनी क्यों अच्छी है, मतलब कि ना इतना कम प्राइस में और इतनी अच्छी पिगमेंटेशन है इनकी, मुझे बहुत पसंद आए क्रिस्टीन के। अच्छा, अब यहाँ पर मैं यूज़ करूँगी ग्लिटर। आप चाहो तो अपना, जैसे मैंने पहले मेकअप किया हुआ है ऐसे मैट भी रख सकते हो। यहाँ पर जो अच्छा, ये भी बहुत अफोर्डेबल है ये वाली पैलेट, इसमें इतने सारे ग्लिटर आपको मिल जाते हैं। और जो इसमें ग्रे वाला शेड आ रहा है मैं वो ग्लिटर लूँगी और इसको भी हमने फिंगर से डायरेक्टली अप्लाई करना है। इसके लिए हम कोई भी जो है ग्लू यूज़ नहीं करते। फिंगर पर लेना है और अपने डी वाले पार्ट में जहाँ पर हमने अपना creamy shade metallic shade apply किया था, सेम उसी पार्ट पर हमने अपने ग्लिटर अप्लाई करनी है फिंगर से। इस तरह से फिंगर को नीट करना है, अगेन दोबारा उठाना है। अगर नीट नहीं किया उसी को दोबारा लगाते रहेंगे तो वो नहीं लगेगा। एक दफ़ा लगाया, फिंगर नीट की, फिर दोबारा उठाया शेड ग्लिटर। तो इस तरह से अगर आपको ग्लिटर इतना ज़्यादा पसंद नहीं है तो पहले मैंने मेटालिक शेड ही अप्लाई किया था, आप सिर्फ वो, उसमें भी शाइनिंग होती है, सिर्फ आप वो भी रख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने दोनों बता दिए हैं, अगर आपको मेटालिक रखना है या फिर ऐसे ग्लिटरी रखना है तो ग्लिटर भी लगा सकते हो। उसके बाद लोअर लैश जो हमारी रह गई थी, अंडर आई वाला पार्ट, वो हमने डन करना है। सबसे जो लाइट वाला शेड था इसको हमने लेना है एक स्मॉल साइज़ के ब्रश से, क्रिस्टीन का स्मॉल साइज़ का ब्रश यूज़ कर रही हूँ, और पूरी लोअर लैश पर हमने इसको ब्लेंड करना है अच्छी तरह से। उसके बाद लूँगी ये डार्क वाला शेड, और अब ब्रश जो है स्मॉल साइज़ का यूज़ किया है पहले से, और इसको जो हमारा लोअर लैश वाला इसको हाफ पार्ट में हमने ब्लेंड करना है, इनर कॉर्नर तक, एंड तक लेकर नहीं आना, आगे तक, सिर्फ हाफ तक ही इसको ब्लेंड करना है। यहाँ पर मैं क्रेलोन का एक्वा आईलाइनर यूज़ करूँगी, और ब्रश यहाँ पर मेरा मुझे नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से मुझे बहुत परेशानी हुई, इससे मुझे लाइनर बिल्कुल नहीं लगता। आ, मैं यूज़ करती हूँ क्रेलोन का ज़ीरो साइज़ का ब्रश, जो कि मुझे नहीं मिला, पता नहीं कहाँ गायब हो गया, बच्चों ने कहीं इधर उधर कर दिया होगा, तो जिसकी वजह से मुझे बड़ी मुश्किल हुई इस वाले ब्रश से, क्योंकि ये थोड़ा बड़े साइज़ का है और ये है भी काफ़ी हार्ड, लाइन ही नहीं बन रही थी, इससे विंग भी अच्छा नहीं बन रहा था। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने सिंपल सी पहले एक लाइन क्रिएट की है लैश लाइन को फॉलो करते हुए, और फिर एंड में से एक विंग निकाला है और वापस उसी को ज्वाइन कर लिया, कनेक्ट कर लिए, अंदर से फिल करना है। बड़ी मुश्किल से मुझे ये वाला लाइनर लगा, आ, क्योंकि ये बहुत हार्ड ब्रश था, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं था। सॉफ्ट जितना ब्रश होगा उससे ज़्यादा अच्छा होगा आपका लाइनर, और जो विंग है वो बड़ा मज़े का बनता है सॉफ्ट अगर हो तो। ये काफ़ी हार्ड था जिसकी वजह से विंग इतना अच्छा नहीं बन रहा था। इनर कॉर्नर से बिल्कुल मैंने बारीक सी लाइन स्टार्ट की है और एंड पे जाकर मैंने थोड़ा सा विंग के साथ साथ अपना लाइनर थोड़ा सा थिक कर लिया है और वापस इसको हम कनेक्ट कर लेंगे अंदर से इस तरह से। अगेन हम इसको फिल कर लेंगे।
तो फाइनली यहाँ पर कंप्लीट हो ही गया लाइनर। अब इसके बाद है बारी मस्कारा की। यहाँ पे मैं रिवाज का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। अच्छी तरह से भर के लैशेज़ में मस्कारा लगाना है ताकि फॉल्स लैशेज़ लगाने से पहले ही लगाना है ताकि फॉल्स लैशेज़ जो हैं हमारी वो ख़राब ना हो, दो तीन दफ़ा हमारी चल जाएं। अगर मैं फॉल्स लैशेज़ में मस्कारा अप्लाई कर देती हूँ तो क्या होता है कि मैं दोबारा फॉल्स लैशेज़ नहीं लगा पाती, बहुत ख़राब हो जाती हैं। और लैशेज़ यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ टिंकर बेल की लैशेज़ और स्वीट टच की यहाँ पे ग्लू यूज़ की है। और थर्टी सेकेंड के लिए यहाँ पे मैंने ग्लू लगा कर छोड़ दी थी और इनर कॉर्नर दोनों प्रेस करने हैं सेंटर में रख के, तो बहुत ही इजीली स्टिक हो जाएंगी आपकी आई लैशेज़। और इस पर एक मैं सेपरेट वीडियो भी आपके लिए बनाऊंगी आई लैशेज़ पे। वैसे काफ़ी सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ अप्लाई करने का तरीका, लेकिन आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी कि किस तरह से आप लैशेज़ अप्लाई करो और आपको किस तरह की कितनी लेंथ रखनी चाहिए अपनी लैशेज़ की, एंड से कैसे कॉर्नर काटने हैं। तो यहाँ पर सेकंड लैशेज़ भी सेम उसी तरीके से अप्लाई करनी है जल्दी जल्दी से। और इसके बाद बारी हमारी lipstick की, lipstick रह गई है अब हमारी। तो आज मैंने सोचा कि जैसे कि न्यूड ड्रेस है, न्यूड आता है थोड़ा ये ग्रे में, आ, तो इसके साथ मैं थोड़ी सी lipstick ब्राइट कर देती हूँ। लेकिन क्या है कि ब्राइट जो है ना मुझे इतना सूट ही नहीं करती, बहुत कम कलर मुझे ब्राइट जो है वो सूट करते हैं, तो मैं ज़्यादा न्यूड शेड ही लेती हूँ। आज मैंने पिंक लगा ली और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था ये शेड लगाने के बाद। पहले बहुत अच्छा लग रहा था कि लगाऊंगी तो बहुत प्यारा लगेगा, लेकिन लगाने के बाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, तो मैं इसको चेंज कर दूंगी। आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। तो इसके बाद एक न्यूड शेड लिया मैंने और इसके ऊपर अप्लाई कर दिया। तो यहाँ पर हमारा makeup होता है कंप्लीट। आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, पसंद आई होगी। और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, फ्रेंड फैमिली में शेयर करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा।